Last Saturday मैंने एक सीरीज़ की शुरुआत की है जिसमें मैं वेरियस इन्वेस्टमेंट थीम्स के बारे में वीडियो बना रहा हूँ और मैंने आपको बताया था कि मैं कैसे मार्केट में पार्टिसिपेट करता हूँ। पहले थीम्स को पढ़ता हूँ, उनसे कन्विंस होता हूँ और फिर उसके बाद कोई स्टॉक है जो उस थीम को बिलोंग करता है, उसमें मोमेंटम आता है तो पार्टिसिपेट करता हूँ। पिछले शनिवार को मैंने वीडियो बनाया था इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग थीम पे। हम लोग कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहे हैं और हम उन थीम्स को पकड़ रहे हैं, अभी उस इंडस्ट्रीज़ को, उन सेक्टर्स को पकड़ रहे हैं जो इस कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग थीम में आते हैं। तो पहला वीडियो था इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग को लेके। आज हम एक केमिकल थीम को पकड़ेंगे और केमिकल के अंदर भी एक specific segment of chemical theme को पकड़ेंगे। दोस्तों, मेरा नाम है vivek bajaj और मैं हूं मार्केट में पिछले सत्रह अठारह साल से और मैं कोशिश कर रहा हूं अपने वीडियोस के थ्रू मेरी जो भी लर्निंग्स हैं, जो हिस्टोरिकल है और जो नई लर्निंग्स मैं मार्केट में ले रहा हूं, आपके साथ में कॉन्स्टेंटली शेयर करता रहा हूं। चलिए चर्चा चालू करते हैं। आज का जो थीम है जिस पे आज हम चर्चा करेंगे उसका नाम है फ्लोरिनेशन। एक केमिकल है, एक तरह का एलिमेंट है, एक्चुअली केमिकल नहीं एलिमेंट है, जिसको यूज करके कंपाउंड्स बनते हैं और fluorine एक बहुत ही important part of our lifestyle है। इनफैक्ट जितना इतना मैं पढ़ रहा था इसके बारे में मुझे रियलाइज हो रहा था कि अरे ये तो हमारे निजी जीवन के साथ में बहुत ज़्यादा एसोसिएटेड है। तो इस थीम के अंदर में again China plus one major reason है ये थीम का इंडिया में बड़ा होना, as like most of the chemical stocks जिसके अंदर में चाइना में प्रॉब्लम्स है, इसीलिए इंडिया के अंदर में ये थीम्स इतने बड़े हो रहे हैं। इंडिया एक मेजर एक्सपोर्टर के रूप में तैयार हो रहा है। आ, कुछ पिक्टोरियल इमेजेस है जिससे आपको पता लगेगा कि ये थीम का एप्लीकेशन क्या है। तो हम जो घर में यूज़ करते हैं जो नॉन स्टिक कुकवेयर, वहाँ पर जो नॉन स्टिक कोटिंग होता है वो एक्चुअली fluorine है। जो वायर्स होते हैं, वायर्स आप देखिए कॉपर वायर्स होते हैं जिसको कवर किया जाता है किसी प्लास्टिक आइटम से, एक्चुअली वो प्लास्टिक स्पेशलाइज्ड प्लास्टिक है। अगर वो नॉर्मल प्लास्टिक होगा तो ऑब्वियसली जल जाएगा, but these are specialised plastic, actually these are derive from fluorine. And toothpaste, आपको याद होगा कई एडवर्टीजमेंट्स आते थे ना, टूथपेस्ट इसमें fluorine है, तो वो हेल्प करते हैं दांतों को मजबूत रखने और डिकेड से बचाने के लिए, और बहुत कुछ एप्लीकेशंस है। तो fluorine एक हमारा थीम है आज की चर्चा के लिए। fluorine एक तरीके का कंपाउंड है जो अवेलेबल है मदर नेचर में, और वो इस तरह से देखिए आप, मैंने फोटो भी डाली है कि वो किस तरह का दिखता है। इसके बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं और जैसे जैसे हम एप्लीकेशन समझेंगे इसका एक्चुअली में यूटिलिटी वैल्यू आपको समझ में आएगा। आ, इसका एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स है कि इसमें बहुत हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। इसका मतलब इसको जब हम आ, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोसेस का पार्ट बनाते हैं तो ये उस प्रोसेस को काफ़ी मॉडरेट कर देता है। So that's the utility of this particular compound. ये वाटर रेजिस्टेंस है, ये इनकम्बस्टिबल है और और ये ऑयल परसिस्टेंट है। तो देखिए जैसे मदर नेचर ने हमको अलग अलग तरीके के मिनरल्स दिए हैं, एलिमेंट्स दिए, कंपाउंड दिए। हम बेसिकली कॉम्बिनेशंस करके बहुत कुछ बनाते हैं जो उसका फाइनली किसी न किसी कंजम्पशन आइटम में उसका यूटिलिटी होता है। तो fluorine is also one of those things which derive from mother nature. Fluorine के काफ़ी सारे ऑफशूट्स हैं। One of the offshoot is fluoropolymers, जो एक तरह का प्लास्टिक दिखने में दिखता है बट एक्चुअली वो प्लास्टिक नहीं होते, वो fluorine से निकलता है, तो पॉलीमर ही बोल सकते हैं, but actually not technically it is not that plastic. It is also used as lubricants, as sealants, as leather conditioner, और uh, ये फार्मा में भी यूज होता है as one of the compound. And इसका एप्लीकेशन इंडस्ट्रियल केमिकल के ऊपर में काफ़ी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। fluorine का अगर ग्लोबल रिजर्व देखेंगे तो सबसे ज़्यादा रिजर्व है इसका मेक्सिको में, उसके बाद चाइना में, चाइना में काफ़ी है, और इंडिया काफ़ी हद तक चाइना पे डिपेंडेंट है for its chlorine needs, and South Africa, Mongolia and so on. Fluorochemical जो कि fluorine का ही ऑफशूट है, uh, ये करीबन चार सौ मिलियन डॉलर का मार्केट है दो हज़ार उन्नीस का डेटा को देखें तो। और इसका अगर एप्लीकेशन स्प्लिट को देखें तो फ्लोरो फ्लोरोकार्बन्स का सैंतीस परसेंट, फ्लोरोपॉलीमर्स का तकरीबन तेईस परसेंट और fluorine बेस्ड इंटरमीडिएरीज इसका इक्कीस परसेंट है। पच्चीस परसेंट फार्मास्यूटिकल्स और क्लिनिकल डेवलपमेंट जो इंडिया में होता है वो fluorine एटम्स को कैरी करता है। और सड़सठ percent of recently developed agrochemical molecules contain a fluorine atom. ये थोड़ी टेक्निकल बातें हो गई, मुझे भी जब मैं पढ़ रहा था, सीख रहा था, तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था कि कुछ नई बातें सीख रहा हूँ आज। और ये समझने के बाद रियलाइज हो गया है कि यार इसका तो बहुत बड़ा एप्लीकेशन है मैनकाइंड पे, और ये तो परपेचुअल ग्रोइंग स्टोरी हो सकती है अगर इंडिया इसके अंदर में अपना एज क्रिएट कर लेता है तो। फ्लोरोकेमिकल में एप्लीकेशन अगर देखें इन टर्म्स ऑफ कि कहाँ कहाँ यूज होता है तो अठारह परसेंट फार्मास्यूटिकल्स में, इक्कीस परसेंट ऑटोमोबाइल में, रेफ्रिजरेशन में आठ परसेंट, रेफ्रिजरेशन मतलब जो ए सी वगैरह में यूज होता है रेफ्रिजरेशन, एग्रोकेमिकल्स में बारह परसेंट जो कि अपने आप पे बहुत बड़ा ग्रोइंग इंडस्ट्री है, एयर कंडीशनिंग में करीबन ग्यारह परसेंट, रेफ्रिजरेशन हो गया रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशन को अलग से मेंशन है यहाँ पे, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में तकरीबन पंद्रह परसेंट और अदर्स पंद्रह परसेंट। इसका मतलब इसका यूजेज is quite diversified. तो जो भी कंपनी इस को बनाती है, इसके ऑफशूट्स को, डेरिवेटिव्स को बनाती है, उसको बहुत बड़ा मार्केट मिल जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि कोई भी एक इंडस्ट्री पे हाईली डिपेंडेंट है। जैसे कई ऐसे स्पेशली ऑटो कंपोनेंट्स में कई ऐसे पार्ट होते हैं ना जो एक स्पेसिफिक सेगमेंट ऑफ ऑटोमोबाइल को ही डिपेंडेंट होती है। फ्लोरोकेमिकल्स में वो बात नहीं है, which is a very very big advantage. Fluoropolymers दो भाग में जनरली डिस्ट्रीब्यूट होता है, पी टी एफ ई और E T F E. Okay, एक तरह का प्लास्टिक ही है but it has a very very different kind of resistance towards the electricity. जैसा मैंने बताया था ना, इसका नेगेटिव इलेक्ट्रिसिटी में कंबंशन है तो it has very very strong power and it is use largely use for the electronic applications. P T F E का अराउंड फिफ्टी थ्री परसेंट World wide consumption market share है। और बाकी जो डेरिवेटिव्स है जैसे P P V D F, F E P, P V F, ये सारे अलग अलग ऑफशूट्स हैं फ्लोरोपॉलीमर के। फ्लोरोपॉलीमर का मैन्युफैक्चरिंग मेडिकल होसेस, देखिए मेडिकल, जब आप मेडिकल हॉस्पिटल वगैरह में गए होंगे आप, मेडिकल हॉस्पिटल्स में जो पाइप्स होते हैं, जो प्लास्टिक के पाइप, एक्चुअली वो प्लास्टिक नहीं है, वो fluorine फ्लोरोपॉलीमर है। ट्यूब्स, गैस्केट्स, फिल्म्स, वेंटिलेटर के कंपोनेंट्स एंड अदर प्रोडक्ट्स, इनमें इसका एप्लीकेशन है। फ्लोरोपॉलीमर्स का डिमांड काफ़ी बढ़ा, स्पेशली कोविड के अंदर में जब मेडिकल इक्विपमेंट्स का डिमांड बढ़ा तो काफ़ी ज़्यादा डिमांड इनका जनरेट हुआ, because इन्हीं से ही फाइनली वो मेडिकल इक्विपमेंट्स बन रहे थे। And Gujarat Fluorochemical is the only producer of fluoropolymers in India. ये कंपनी है Gujarat based, they are actually the only producer of fluoropolymer in India. और uh, uh, मोटा मोटी आप uh, uh, ये पी पी टी में आपको दे दूंगा तो आप उसको और डिटेल में देख सकते हैं। बट मोटा मोटी एक बात समझ में आ गई कि ये जो ग्रोथ है ओवरऑल फ्लोरोपॉलीमर इंडस्ट्री की, वो एक स्टेबल स्टेडी ग्रोथ है। और जैसे जैसे इसके और एप्लीकेशंस आते हैं, because ये प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं ना जिनके एप्लीकेशन हर दो साल तीन साल के अंदर में नए एप्लीकेशंस पे दिखने लग जाते हैं, तो जैसे जैसे एप्लीकेशंस और बढ़ेंगे वैसे वैसे इनका ग्रोथ और बढ़ने लगेगा। फ्लोरोपॉलीमर्स की कोटिंग भी होती है, जैसे एक एप्लीकेशन में दिखा रहा हूँ कैसे पाइप में इसकी कोटिंग हो रही है, कैसे स्क्रूज के अंदर में इसकी कोटिंग हो रही है, because ये एंटी रस्टिंग हो जाता है। एंड uh, इसका एक और एडवांटेज है कि जब आप उसको इलेक्ट्रॉनिक एप्लीकेशन में डालते हैं तो करंट लगने वाली जो थॉट प्रोसेस है ना वो काफ़ी हद तक मॉडरेट हो जाती है। पी टी एफ ई भी अगेन एक तरीके का फ्लोरोपॉलीमर है जिसके यूटिलिटीज है, जिसका एप्लीकेशन है। पी पी टी आप बाद में देख लीजिएगा। रेफ्रिजरेंट जिसका लीडर है एस आर एफ। रेफ्रिजरेंट मतलब जो गैस यूज होती है ए सी में और और भी उसके जो इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस है, तो it is a domestic, S R F जो है ये इसका एक डोमेस्टिक लीडर है। और दुनिया भर के अगर प्लेयर्स का नाम देखेंगे आप, जैसे सिनोकेम, हनीवेल, एयर लिक्विड, आर्केमा और एस आर एफ, तो दुनिया भर के नाम के अंदर में S R F actually is one of the leaders in this domain. देखिए इस पे स्कोप तो बहुत है क्योंकि ए सी का पेनिट्रेशन इंडिया में काफ़ी लो है, खाली सात परसेंट ए सी का पेनिट्रेशन है। तो जैसे जैसे पेनिट्रेशन और बढ़ेगा हम ग्लोबल एवरेज की तरफ जाएंगे, demand of A C will go up, demand of A C will go up, obviously the demand of gas will go up, because finally A C चलने में गैस का बहुत बड़ा रोल है। तो this is a structural story which will play over a longer time frame. यही एक्चुअली थॉट प्रोसेस है इन्वेस्टमेंट थीम का कि भाई एक स्टोरी अपने को पता लग गया और उस स्टोरी से हम मोटा मोटी अपने कन्विंस है। इनफैक्ट मैं जितने भी वीडियोस बनाऊंगा उसमें मोटा मोटी कन्विंस्ड स्टोरीज पे ही वीडियो बनाऊंगा, जिससे मैं कन्विंस्ड न्यूज़ पे वीडियो बनाऊंगा वो फायदा नहीं है। और उन्हीं स्टोरीज में से क्या क्या स्टॉक है और उनको ट्रैक कैसे करना है ये पूरा मैं आपको सिखाऊंगा, और कब उनमें पैसा डालना है। Because ऐसा नहीं कि मैंने आज वीडियो रिकॉर्ड कर लिया इस स्टोरी पे तो मंडे जाके आप खरीद देंगे, ऐसा नहीं करना है। ये स्टोरी को अब आपको ट्रैकर में डालना है और जब मौका मिलेगा तब उसमें पार्टिसिपेट करना है।
Fluoro speciality again एक नेक्स्ट लेवल का एप्लीकेशन है fluorine का, जिसमें और स्पेशलिटी केमिकल्स इसमें डिराइव हो रहे हैं, specially in the domain of agrochemical, because agriculture और chemical around agriculture is a very very rapidly growing sector globally, और फार्मास्यूटिकल और एग्रोकेमिकल में इसका फ्लोरो स्पेशलिटी का काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेशंस देखा जा रहा है। वेल, स्कोप और चैलेंजेस की बात करें तो स्कोप uh, तो बहुत है, because fluorine uh, और उसके derivatives are being considered as as something which will have huge application in future. Problem क्या है, गवर्नमेंट के रेगुलेशंस बहुत टाइट है इनको लेके। गवर्नमेंट के हमेशा रहता है कि ये क्लाइमेट और रेगुलेटरी और एनवायरमेंटल कंसर्न रहते हैं, जैसे चाइना के अंदर में कंसर्न आ गया। Obviously these are polluting industries, these are not clean industries, तो उसका एक इम्पैक्ट रहता है। और uh, एक अच्छी बात यह है कि एंट्री बैरियर है, हर कोई नहीं कर सकता है काम, और वो गलत भी है uh, क्योंकि uh, कुछ भी इस्टेब्लिश करने के लिए बहुत बड़ा कॉस्ट चाहिए, तो उतना बड़ा कॉस्ट हर कोई नहीं लगाना चाहता है, but entry barrier helps the existing players to grow. और हमको तो वही देखना है कि एग्जिस्टिंग प्लेयर कौन है और क्या उसको और ग्रोथ मिल सकता है। ये पीपीटी दोस्तों मैं शेयर करने वाला हूँ आपको इस वीडियो के नीचे, प्लीज़ डाउनलोड कीजिएगा। And obviously whoever wants to read in English, because मैं इंग्लिश नहीं बोल रहा, मैं इंग्लिश ट्रांसक्रिप्ट दे रहा हूँ। अगर आप इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं तो पीपीटी डाउनलोड करके इसको आराम से पढ़िए और दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। पोर्टर्स का फाइव फोर्स मॉडल, जो कि एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है एक मेजर करने का, एक कंपनी का स्ट्रेंथ और वीकनेस को इवैल्यूएट करने का, उसके हिसाब से आप देखो कि बैरियर टू एंट्री इसमें काफ़ी हाई है, तो अच्छा है, जो ऑलरेडी प्लेयर्स हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है। दूसरा, बार्गेनिंग पावर ऑफ सप्लायर्स है, मॉडरेट है। वेल, <coughs> क्या होता है कि आप एज अ सप्लायर हो या आपको कोई अगर सप्लाई कर रहा है तो आपको ये देखना पड़ता है कि अगर बार्गेनिंग पावर मेरे पास ज़्यादा नहीं है तो क्या मैं ज़्यादा प्राइस चार्ज कर सकता हूँ, या अगर मुझे कोई सप्लाई कर रहा है तो क्या मैं उससे ज़्यादा बार्गेन कर सकता हूँ। क्योंकि ये इंडस्ट्री चाइना पे डिपेंडेंट है काफ़ी हद तक, because इसका जो कोर रॉ मटेरियल है वो फ्लोरोस्पार और भी दो तीन जो उसके रॉ मटेरियल है उसका मेन सोर्सिंग चाइना से आता है। मेक्सिको एक है और चाइना, क्योंकि इंडिया चाइना के पास में है तो ऑब्वियसली चाइना से हम ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं, तो वहाँ पर एक इशू रहेगा हमेशा कि अगर वहाँ के दाम बढ़ेंगे तो इंडिया के पास में बार्गेनिंग पावर नहीं आएगी। बार्गेनिंग पावर टू कस्टमर, जो कि है कि क्या मैं कस्टमर को जो दे रहा हूँ उसको प्राइस इंक्रीज करके दे सकता हूँ अगर मेरा मार्जिन हमको इंक्रीज करना है तो तो वो भी मॉडरेट है। मॉडरेट इसलिए because कि सप्लाई चेन में एक बार एक कस्टमर घुस गया तो वो कस्टमर को इससे निकलना बड़ा बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। तो yes, it's a moderate bargaining power. Competition भी मॉडरेट है because entry barrier इसके रिस्ट्रिक्टेड है और हर कोई इसमें नहीं घुस पाता है, और क्योंकि मार्केट इतना बड़ा है, ग्रो भी करने वाला है, तो इसमें कंपटीशन हाई Moderate to high है तो कंपटीशन तो आ ही सकते हैं, but moderate competition I would say is the best category in this. And threat of substitutes low है because fluorine जो है उसका पॉपुलैरिटी बढ़ ही रहा है और जितना पॉपुलैरिटी बढ़ेगा uh, उतना इसका यूटिलिटी वैल्यू भी बढ़ेगा, उतना इसका ऑल्टरनेटिव यूसेज, ऑल्टरनेटिव प्रोडक्ट भी कम होगा, तो threat to substitute is less. So more or less हम लोग इस माइंडसेट में रह सकते हैं कि ये इंडस्ट्री ठीक है, ग्रोइंग है और इसके अंदर में अपॉर्चुनिटी मिले तो हमको दिमाग लगा रहा है, और यही शायद बाकी इंडस्ट्री के प्लेयर्स लोग भी देख रहे हैं। तो jubilant ingrevia ने केपेक्स अनाउंस कर दिया, लक्ष्मी ऑर्गेनिक ने केपेक्स अनाउंस कर दिया और एक्वायर कर लिया क्लोरोकेमिकल कंपनी को। anupam rasayan ने भी एक्वायर किया है, क्योंकि anupam rasayan जो एग्री केमिकल में है उनको ये चाहिए होता है as part of its raw material, तो उन्होंने बैकवर्ड इंटीग्रेट करके बिरला जी से टेनपैक को ले लिया। deepak nitrite ने अनाउंस किया कि वो तीन सौ करोड़ का केपेक्स करेंगे, है तो बहुत छोटा तीन सौ करोड़, बट ठीक है, टेस्टिंग है और अगर अच्छा बना तो फिर वो ऑब्वियसली और एक्सपेंशन कमिट कर सकते हैं। बट अभी आज के डेट में तीन मेजर प्लेयर है इसके अंदर में जो डोमिनेट करते हैं और ये तीनों प्लेयर जो है मुझे लग रहा है कि अपना डोमिनेंस को बरकरार रखेंगे। So one is Gujarat fluorochemical, जो कि मैंने आपको बताया था कि उसका डोमिनेंस काफ़ी है। एस आर एफ जो कि मल्टीपल चीज़ों में है, खाली एक ने काम नहीं करती है, वो, वो गैस वाला भी करती है, प्लस उसके अलावा बैकवर्ड इंटीग्रेट करके उन्होंने इसमें भी काम किया है। और navin fluorine, ये तीन एक्चुअली इस डोमेन के अंदर में बड़ा काम कर रहे हैं। और मैं आपको अब बताता हूं कि ये तीन कंपनियां आइडेंटिफाई हो गई, अब हमको करना क्या है, हमको मार्केट में पार्टिसिपेट कैसे करना है। जैसा कि मैंने कहा कि आपको पार्टिसिपेट एक तरीके से करना होगा, you should not be in a hurry to just buy anything and everything, because ultimately buying everything and anything at any price will reduce your margin of safety. और हम शेयर बाजार में मार्जिन ऑफ सेफ्टी कॉन्सेप्ट को उतना वेटेज नहीं देते हैं जितना हमको देना चाहिए, तो please pay focus on margin of safety. तो अब इसको हम ट्रेड कैसे करें? देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, सारे इन्वेस्टमेंट थीम्स का मैं एक वॉच लिस्ट बना रहा हूँ। तो लास्ट वीक हमने डिस्कस किया था ई एम एस थीम, तो उसके सारे स्टॉक्स यहाँ आ गए ताकि मेरा ट्रैकिंग में रहे ट्रेडिंग व्यू के अंदर में कि मेरे चार्ट क्या बोल रहे हैं। और ये देखिए वीकली सेटअप है, वीकली और डेली। ये डेली और टू आवली के बेसिस पे हमको नहीं करना है because ये सब थीम्स लॉन्ग टर्म प्ले करती है, तो इनको शॉर्ट टर्म के लिए प्ले करके कोई मतलब नहीं है। तो अगर ये तीनों स्टॉक्स को हम देखें तो आज मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इकतीस तारीख को, कल बजट होने वाला है, बट मैंने सोचा आज रिकॉर्ड कर लेता हूँ because budget के लिए दो तीन दिन मैं काफ़ी बिजी रहूँगा। तो नवीन फ्लोरो, अगर आप वीकली चार्ट को देखें तो ये ये तीनों स्टॉक्स जो है वो अपने वीकली चार्ट में एक रिट्रेसमेंट के बाद में थोड़ा रिकवरी की तरफ जाने का एक डायरेक्शन दे रहे हैं, ऑल्दो अभी भी इनके अंदर में रिलेटिव स्ट्रेंथ वीक है। तो मेरा पहला इसका रिक्वायरमेंट क्या होगा कि भैया वीकली बेसिस पे जो आर एस है और आर एस आई पचास के ऊपर होना चाहिए और आर एस ट्वेंटी वन जो मैं वीकली में यूज करता हूँ ये जीरो के ऊपर होना चाहिए। जो ये बात समझते नहीं है उनको मैं बता देता हूँ कि ये मैंने रिकॉर्ड कर रखा है Learn2Trade में सेशन नंबर इकतीस, आप इसको देखिएगा, आपको अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी मेरा पूरा मॉडल क्या करता है, कैसे वर्क करता है। तो this is basically the chart structure where अभी आज की रेट में इनमें मोमेंटम कमजोर है, तो मैं ऑब्वियसली बड़ा पैसा कमिट नहीं करूंगा। ऑल्दो इनका प्राइस एक्शन में अभी तक जो हुआ हुआ है वो पॉजिटिव ही रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक का पूरा मूवमेंट आ गया, थोड़ा रिट्रेस तो करेगा। देखिए जब भी कोई स्टॉक लंबा मूवमेंट देना चाहता है ना, तो ऐसे जाता है यहाँ से, फिर रिट्रेस करता है, ऑलमोस्ट पचास परसेंट रिट्रेस करता है या सिक्सटी सेवन परसेंट में रिट्रेस करता है, फिर यहाँ से ऊपर चलना चालू करता है। तो ये सारे स्टॉक्स अब वो रिट्रेसमेंट जोन पे आ चुके हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं इनके अंदर में कोई भी एक डिमांड जोन में छोटा सा पैसा अभी कमिट करूंगा। से अगर मुझे इन स्टॉक्स में ओवरऑल इस सेक्टर में, अगर मेरा पोर्टफोलियो सपोज दस करोड़ का है और मुझे इस सेक्टर में एक करोड़ रुपया डालना है, क्योंकि मैं ऑब्वियसली दस करोड़ पूरा एक ही सेक्टर में डालूंगा नहीं, कम से कम चार पांच सेक्टर में कंट्रीब्यूट करूंगा। तो मुझे सपोज इसके अंदर में एक करोड़ दो करोड़ रुपया डालना है, तो ये तीन स्टॉक मेरे पास अवेलेबल है। एवरेज में हर स्टॉक में मैं पच्चीस तीस लाख रुपए डालूंगा। तो आज के रेट में मैं पच्चीस लाख नहीं डालूंगा, मैं पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट या दस परसेंट ऑफ that पच्चीस लाख डालूंगा। इसका मतलब मैं प्रॉब्ली ढाई लाख पांच लाख रुपए से अपना एक्सपोजर चालू करूंगा, because ये स्टॉक में मोमेंटम डाउन है तो हो सकता है और नीचे आ जाए, तो मैं रिस्क कैरी करना चाहता हूं, बट थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करने से मैं एटलीस्ट इन स्टॉक्स को ट्रैकर में डाल सकता हूं। और अगर इनमें कभी भी मोमेंटम मुझे दिखे कि मोमेंटम आ गया है, तब फिर मैं ब्रेकआउट पे, जो कि इंपॉर्टेंट है, उसके प्रीवियस वाले स्विंग का ब्रेकआउट पे मैं और पैसा कमिट करूंगा। तो सही अगर मेरा ट्रेड चला गया, सही मोमेंटम में मैं आ गया, तो मैं इसके अंदर में अपना बेट को बढ़ाता रहूंगा। ऑब्वियसली एक टारगेट होता है प्राइस का कि भाई इस भाव के बाद मैं इसको बेच दूंगा। आइडियली आपको लेना भी चाहिए स्टैगर्ड वे में, बेचना भी चाहिए स्टैगर्ड वे में। एक ही भाव में लेना और एक ही भाव में बेचना, that may not be the right strategy. तो चलिए वो देखते रहेंगे हम लोग किस सेक्टर के अंदर में ओवरऑल बाइंग इंटरेस्ट आ रहा है, किस स्टॉक के अंदर में ज़्यादा स्ट्रेंथ है विजा विज अदर स्टॉक्स, ये हम लोग देखते रहेंगे, स्टडी करते रहेंगे और जब मौका मिलेगा तो हम इनमें अपना पोजीशन बिल्ड करते रहेंगे। I hope you understand this model of mine. I will identify investment themes, I will identify stocks within those investment themes, I will identify momentum, and when there is momentum I will participate, otherwise I will not participate in those stocks. I hope you found this interesting दोस्तों, और अगर आपको ये पीपीटी चाहिए तो आप डाउनलोड कर लीजिए। और अगर अच्छा लगा, बहुत ही ब्रीफ सा थीम स्टडी कर रहा हूँ, बहुत डीप नहीं जा रहा हूँ, because जितना डीप जाऊँगा उतना कॉम्प्लेक्सिटी ऐड होता है और आपके लिए मैं आपकी लाइफ को कॉम्प्लेक्स नहीं करूँगा। मोटा मोटी आपको एक अंडरस्टैंडिंग दे दूंगा हर थीम के बारे में, which you should know for sure. तो अगर आपको अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे साथ पहली बार जुड़े तो दोस्तों मेरा नाम है vivek bajaj और शेयर बाजार सत्रह अठारह साल से देख रहा हूँ और सर्वाइव कर रहा हूँ, अच्छा कर रहा हूँ और कोशिश कर रहा हूँ कि आप भी अच्छा करें। Thank you, bye bye, please take care.